हाई गाईज मैं हूँ रवी और आज मेरे पास हीरो की ड्यूट स्कूटी है इसको आज हम लपीजी कर्मेक्शन कीट लगाएंगे तो आप मेरे इस वीडियो के साथ बने रही है और वीडियो को पूरा देखिए और दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल रवी मेनद्य पर को क्लिक कर दिए जिससे आगे में जो भी वीडियो बनाऊंगा उसका आपको सबसे पहले नोटिफिकिशन मिल यह हीरो की ड्यूट कर दिए जो एक लिटर पेट्रोल के अंदर मेरे इसाब से 30 किलोमेटर चलती है तो अब जब इसमें लगाएंगे उसके बाद यह एक लिट की साथ पूरा बना रही है और आप देख सकते हैं हे रो की यह है यह यूटा इस वाले डिकि को कर आँक में ले conservatives लेकर इसमें दो किलोर का सिलेंडर लगएंगे और सिलेंडरि इस साथ का इस सीथ पंडकर है आप देख सकते और बाइक में भी हम लगा सकते हैं लेकिन स्कूटर के अंदर यह काफी अच्छा रिजल्ट इसका तो यह हम इस तरीके से अपना यह काम होगा तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट अब मुझे इसका जो डिक्क है वह खोलना होगा तो मेरे पास मैंने पहले इससे पहले जो वीडियो बनाया था जिसमें आमने इंको कंपने के कुछ फ्रोड़क खरी देते तो काफी एचे चल रहे हैं और इसको हम खोलेंगे तो देखिए इससे मेरा काम काफी आसान हो जाता है जब मैं मेरे वाक्शोप में काम करता हूं तो जाता है करता हैं जाता हैं धूछ एंगे हैंगे तो क्ईयाल है, क्पीस हुई है शेया क्चान nggak करा यार्फ, आँ dat करता हैユ आँ झाल झाल तो गाइज यहां मनें इसका उपर का जो होड उता है उसको खोल लिया है अब इसमें मैं LPG कनेक्शन करूंगा तो आप वीडियो को देखिए और अगर आप LPG किट ओडर करना चाहते हैं तो मेरा मोबाइल नमबर है और मेरा यही वोट्सप नमबर है इस पर आप मुझे वोट्सप पर मैसेज कर सकते हैं दिन में एक बज़े तक कोलिंग का टाइम रहता है और वोट्सप मेरा 24 आवर चालू रहता है इसके उपर आप आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो डाल सकते हैं तो मैं जब भी फ्री होंगा तब आपको उसका रिप्लाइब करते हैं और दोस्तों एक चीज और जरूरी सुचना मेरे मिलते जुलते नाम के यूट्यूब चैनल से सावधान रहे और उनसे आप अगर LPG किट ओडर करते हैं मेरा नयम लेकिए अगर वो आपको कोई लुबाव ने ओफर देता है तो सावधान रहे हैं दोस्तों आपके साथ फ्रोड भी हो सकता है मेरा एक ही कॉंटेक्ट नमबर है 9928505007 और मेरा एक ही यूट्यूब चैनल है रभी मेनार्या के नाम से और लाइव आप मुझे देखी रहे हैं दोस्तों तो चलिए आप इस वीडियो को स्टार्ट करते है लोजे हो यूटोस्तों च।ोस्तों च।ो चाहँ कर दो कर दोस्तों सेलग कर द कहा हैं और अभी मेरे दोक्तर french겠다 झाल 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 तो गाइस यह हमारी जो रेगुलर सेटिंग होती है कार्पेटर की वह हमने कर दी है आप मारा पहले का वीडियो भी देख सकते हैं तो इस कार्पेटर के कंप्लेट सेटिंग करके अब हम इसको फिट करेंगे और जो गेस की पाये पर कैसे निकालते हैं वह भी मैं आपको इसके आगे बदा होंगा तो बने रही है वीडियो के साथ बड़ियोस। वाता हुद दूंग वाता हुद दूंग हुद गुद आग हुद आग झाल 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 तो इसको मैंने इस तरीके से गाइज इसके अंदर फिट कर दिया है और अब मेरा जो यह पाइब वारा है कार्वेटर का पिछे से इसका इसके अंदर लगा दूगा तो लगाने के लिए कोड़ा सोलेशन लगाएंगे इसके उपर और लगा दिया और इसको फिट कर देंगे जब प्रवगा दूआ लगाने कार्वेटर बढाएंगे नोगदा आपля कर दोगाएंगे अंदरुर्वगाई बगाई आपिफ़ बडाई मैंने ज़सके लगा है एज बगा लगा है अाव अगय लगान झाल प्रेजट झाल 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 को झाल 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 पाइप यह मैजिक मेरा ओरिजनल वेपोराइजर है तो इसके अंदर मैं इस पाइप को लगाऊंगा पाइप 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 अपाइप झाल झाल पाइप बद़ झाल यह अपना हाई टू लो प्रेशर है क्योंकि इसका सीट का स्पेस बहुत ही कम होता है तो उसमें सीट अपने फिट नहीं होती है इसके लिए मेरे पास यह यूनिटेक का ओरिजनल लो टू हाई प्रेशर है इसको मैं इसमें फिट करूंगा हाई सका सू नहीं हुआ कि उनके ल формéré का ठाच है जब बंदू क्यों성 स्भी नहीं थेखरी कर जकते नहीं धू है बदेशों कि अव हुआ कि उनके विए हुआ है कि नहीं एवाओ कआब है वितकता कर अपाली नहीं हुआ है तो यह मेरा वेपोरेजर कम्प्लीट है आप देख सकते हैं और इसमें मैंने हाई टू लो भी एक चो रेगुलेटर का जो सिस्टम है रेगुलेटर प्लस रेडूसर का इसको मैंने कम्प्लीट लगा दिया और अब मैं इसको लगाऊंगा इसको टी के अंदर एक बार हम इसे बार टेस्ट करेंगे उसके बाद हम इसके अंदर फिट करेंगे तो यहां पर मैंने इसको लगा लिया ओन कर लिया अब आप देखिए मेरा यह जो है वो गेस का पाए पे इसको मैं अंदर इसके अंदर एक से इजीली डाल दूँगा और यह मेरा वेक्यूम का पाई पे इसको भी मैंने इधर यह डाल दिया और थोड़ी सी पहले हम इसमे पाई निशी गिर गया तो थोड़ा सामे इसके अंदर यह से इस पहले साई कम कर लूँगा उसके बाद हम यह खोलेंगे यहां से थोड़ा सा प्रेश करेंगे और अब हम स्कूटर को स्टार्ट करेंगे सो किया होता है अगे प्सक्राइब तो बैस-ध इस अपनी गाड़ी कंप्लिट में पेडि़िप पे शेत इसको मैंने कंप्लिट इसमें पेट्रोल का अभी मैंने जो कनेक्शन है वह भटा रखा पूरा बिल्कुल आप देख सकते हैं इतर मैंने इसमें पेट्रोल टीवी लगाई है तो बिल्कुल ओफ है पेट्रोल का सिस्टम अब देखिये मैं जैसे इसमें इगनिशन ओन करूंगा और ये ब्रेक प्रोपर कम्प्लीट अब कर रहा है थोड़ा सा इसका एक्षिलेटर ज्यादा है तो मैं यहां से कम कर लूंगा अब आइड़ से थोड़ा सामें ने सोफियन कर लिया ripe और और प्रोपर तरीके से अपना स्कूटर कम्प यह प्लत प्लस पैट्प्रोल पर एक तो फिर दाती हम एक टोब हैं हैlet इसको आपस पिट करेंग속ल करेंगे तो यह मैं लोट हम से słuटटर आए कर दो किसी क कर दो कॉ क्僅ो कर दो कर दो का भाग कि आmos accessed सर दो हो seven कि यड़ सर दोग सर प्रूय गोड़ कि यजया हो प्रadors बस्मुलाण खर समगी कि अगूञे जया हो... झाली नग च्क ऱचुम। कि अभिजये प्रपसर रस कि पिए इबाब हैं पहाँ कर दो कि दोग जानी है कि घर्टाइब पहाँ जारा है रड़ है पहाँ कि भाँ कि अबे खंगा अ वहाँ है कि अभसी पहाँ कि अख़ई खंगग रलाँ इसको कम्पलीट एलपीजीप कर दिया आप देख सकते हैं इसमें डो किलो का सिलेंडर हाइटू लो यह रेडिशर लगा के कम्पलीट कर दिया है अब मैं आपको इसके करके बताऊंगा तो आप यह अच्छा इसका यह है एक हाफ सेल्फ के अंदर गाड़ी स्टार रनेंगे आप देख सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नाए है मित्रों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए रभी मेनार्या को और आगे जोगे हम वीडियो बनाएंगे जिसका आपको सबसे बहुत नोटिफिकिशन नहीं जाएगा अगे बाद बेल आइकन को दबा दीजिए और उस पे जो ओ वोट्सप नंबर है 9928505007 LPG किट के रिगार्डिंग आप इसमें मुझे मैसेज कर सकते हैं LPG बाइक, CNG बाइक और इलेक्रिक बाइक के रिगार्डिंग आप इसमें मुझे मैसेज कर सकते हैं वोट्सप और मेरा जो पॉलिंग का टाइम है वो है दोस्तों सुबह 10 से दो पर एक बज़े तक का इसमें आप मुझे पॉल कर सकते हैं और जो भी जानकारी हो मुझे पूछ सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और मेरे मिलते चुलते नाम से आप साधान रहिए मेरा एकी कॉंटेक्ट नंबर है 9928505007 बहुत बहुत धन्यवाद अगले वीडियो में ओके बाई बाई जय हिंद जय वारत